तो uttar pradesh में कौन मारेगा मैदान, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल। लेकिन इन सवालों के बीच एक बड़ा सवाल यह है कि जाति और धर्म के आधार पर हो रही राजनीति में सवाल सबसे बड़ा ये कि आखिरकार जो मुस्लिम आबादी है वो किस राजनीतिक दल के साथ खड़ी है। क्या वाकई में समाजवादी पार्टी का वो MY फैक्टर जिसका जिक्र इतिहास के पन्नों में दर्ज है, क्या वो MY फैक्टर चलेगा, या फिर बीएसपी एक बार फिर से इस बड़े वोट बैंक में सेंध लगाएगी? तीसरा सवाल यह कि ओवैसी क्या वाकई में कुछ असर डाल पाएंगे मुस्लिम आबादी के बीच में, या फिर चेहरा जो मुस्लिम आबादी का है वो विश्वास करेगा अखिलेश यादव पर? ऐसे तमाम सवाल है जिसका जवाब देने के लिए हमारे साथ खुद पूर्व मंत्री और मौलाना आबिद रजा खान साहब बरेलवी मौजूद हैं, जो कि समाजवादी पार्टी के लिए चुनावी रण में हैं, और साथ ही साथ हमारे साथ केडी यादव जी मौजूद हैं जो कि समाजवादी पार्टी के बड़े चेहरों में से एक हैं। तो मौलाना साहब, मैं शुरुआत आपसे करूंगा। साइकिल का दावा किया जा रहा है रफ्तार में है, मगर ये मुस्लिम आबादी और ख़ास तौर पर जो अल्पसंख्यक वोट बैंक है जिस पर सबकी निगाहें हैं, वो कहाँ जा रहा है?
देखिए, इस समय धर्म जाति से ऊपर उठकर सबसे बड़ा मुद्दा परिवर्तन का है। परिवर्तन के बिना कोई भी मुद्दे का हल संभव नहीं है। आपने देखा कि पहले चरण में वहाँ के बहादुर किसान समाज के लोगों ने, वहाँ के बहादुर जाट समाज के लोगों ने और सभी धर्म समुदाय के लोगों ने, जिसमें नौजवान, किसान, मुसलमान, तमाम तबके के लोग, वो तबका जो भारतीय जनता पार्टी से आजिज़ और परेशान था, इन्होंने एकजुटता बनाई और योगी महाराज ने जो उनको चुनौती दी थी कि 10 मार्च के बाद हम आपकी गर्मी निकाल देंगे, उन्होंने उस चुनौती को स्वीकार कर कर मतदान के दिन 10 फरवरी को भारतीय जनता पार्टी की चुनौती स्वीकार करते हुए भारतीय जनता पार्टी की गर्मी को निकालने का काम कर दिया है।
यानी आप ये कह रहे हैं कि जो वो एक नारा गूंजा था मंच से, अल्लाह अकबर और हर हर महादेव, आप उस ओर संकेत दे रहे हैं क्या?
देखिए, दूसरा चरण जब आया, जहां अमरोहा, संभल, मुरादाबाद, बरेली, रामपुर, बदायूं, ये तमाम तरीके के लोग थे, यहाँ के लोगों ने हिंदू मुस्लिम एकता के बल पर, वही एकता जो अंग्रेज़ों की लड़ाई में, भगत सिंह ने जब अशफाकुल्ला का हाथ पकड़कर अंग्रेज़ों को ललकार कर देश से भगाया था, वही जज्बा लेकर हिंदू मुस्लिम एकता के बल पर वहाँ के बहादुर मतदाताओं ने भारतीय जनता पार्टी की हवा निकाल दी है।
तो यानी आप वही बात कह रहे हैं ना, मतलब यहाँ तो मैं देख रहा हूँ, एक दिलचस्प बात और बता दूं, ये एम और वाई फैक्टर जिसका मैं जिक्र कर रहा था, ये बड़ा दिलचस्प फैक्टर जो कि जिसका मैंने बात कही, एम मतलब जो आप समझ रहे हैं एम वाई फैक्टर, क्योंकि केडी यादव जी भी हैं और मौलाना साहब भी हैं, तो ये एम वाई फैक्टर इकट्ठा ही आ गया साथ में। अब मैं आगे बढ़ूं उससे पहले, लेकिन एक बात मौलाना साहब, आप बता क्यों नहीं रहे कि ये ओवैसी वाला जो फैक्टर है वो नुकसान नहीं पहुंचा रहा क्या?
हमने देखा है कि जब जब हमारे समुदाय के कुछ लोग ओवैसी के बहकावे में आए हैं, तब तक कौम को भारी नुकसान उठाना पड़ा है। इस बार कौम ओवैसी के चक्कर में आने वाली नहीं है।
क्यों, वो तो भाईजान है।
वो भाईजान नहीं, वो कोई भी जान हो,
नहीं, किसकी भाईजान है वो?
अगर भाईजान होते हुए वो हमारे ही कौम को नुकसान पहुंचाएं तो हमें ऐसा भाईजान स्वीकार नहीं है।
नहीं, किसके भाईजान हैं?
अब ये तो भविष्य के गर्भ में है, बात को पता लगेगा कि वो भाईजान किसके हैं, लेकिन हम उनकी चालों को समझ गए हैं कि उनके जाल में फंसकर हम भारतीय जनता पार्टी को किसी तरह का कोई फायदा पहुंचाने की।
आपकी बातों से ऐसा महसूस हो रहा है वो भाईजान बीजेपी के हैं।
मैं देखिए, अभी मैंने आपसे कहा कि वो भाईजान किसके हैं, इस पर मैं चर्चा नहीं करूंगा, लेकिन हाँ, इस पर चर्चा हम ज़रूर करेंगे कि वो ओवैसी साहब के जाल में इस बार हमारी कौम फंसने वाली नहीं है, क्योंकि हमारी कौम ने देखा है कि जहाँ राजभर समाज, जहाँ विश्वकर्मा समाज, जहाँ मौर्य समाज, जहाँ दलित समाज।
आप ओवैसी के सवाल को गोल कर रहे हैं मौलाना साहब। खैर मैं आगे बढ़ता हूं, मैं एम वाई फैक्टर का जिक्र कर रहा था। केडी यादव जी, 2014, 2017, 2019, ना एम ना वाई, एम वाई फैक्टर दोनों जो आपका जो फॉर्मूला है ना, वो उसने पूरा गणित गड़बड़ा दिया था।
जी जी
लेकिन 22 में क्या वाकई, जैसे आप एम और वाई फैक्टर का जिक्र कर रहा हूं, दिखाई देता आपको?
देखिए, एम वाई का मतलब इस समय वो नहीं है। हमारी समाजवादी पार्टी जात धर्म हर बिरादरी से ऊपर उठ करके काम कर रही है। आज 2017 की बात मैं कर रहा हूँ। 2017 में जिस तरह से लोगों ने धोखा दे करके जनता को गुमराह किया है, तमाम लालच दे करके, जब जनता ये समझ रही हमारी शिक्षा, हमारी नौकरी और हमारा जो व्यवसाय है, अब महंगाई के सवाल पे आज तो, तो सबको परेशान किया हुआ है। तो इस नाते माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी अखिलेश यादव जी के ऊपर हर लोग उस पर खुश हैं और उम्मीद करते हैं कि अब की बार बदलाव होगा। और दूसरी बात, उन्होंने आज सब समाज के लिए शिक्षा के सवाल पे अगर अगर हिंदुओं को तमाम टेक्निकल शिक्षा से लेकर के हर चीज़ लैपटॉप देने का काम किया है, और वो भी कहा है कि धर्म के हिसाब से भी उन्होंने कहा कि आप धर्म को अच्छी तरह से मानो, और जिस समाज का जो है वो अपने समाज को अपने धर्म को मानने में उनका यह है कि सब लोग मानते रहें।
और उन्होंने मुसलमान समाज को भी उन्होंने कहा एक हाथ में कुरान कहा है और दूसरे हाथ में उन्होंने लैपटॉप देने का काम किया है। तो ऐसे समय में जो हर वर्ग का, हर समाज का, हमारा भारत तो सभी फूलों का एक बागीचा है, लेकिन भाजपा एक ऐसी पार्टी है जो अपने इस बागीचे को तहस नहस करके, हिंदू मुस्लिम करके, पूरे देश और पूरे प्रदेश को बर्बाद करके आज हमारा हर समाज परेशान है। इस नाते आने वाले अब भी चुनाव होने जा रहा है, इसमें बहुत अच्छा वोटों से समाजवादी पार्टी जीतने जा रही है।
नहीं, लेकिन आपके ऊपर तो ये तमका लगाया है ना विपक्ष के नाते, बीजेपी ने ये बात हर बार कही कि आप जो हैं तुष्टीकरण की राजनीति करते हैं, और इस बार भी आपके टिकट बंटवारे में वो साफ दिखाई दिया, और वो तभी बात आई 80 और 20 की।
देखिए, अभी हमारे वहाँ 80-20 नहीं, हम लोग 85 या 15 की बात करते हैं और पाँच, पाँच परसेंट जो हमारे ब्राह्मण समाज के लोग हैं वो भी मेरे साथ हैं। कुछ ऐसे जो हैं योगी भक्त हैं या मोदी भक्त हैं, जो भी है, जो इस देश में नफरत करने वाले लोग हैं, उनके माथे में डाल दिया गया है। आज हम अपनी संत कबीर नगर की सीट की बात करते हैं, जो आप कर रहे हैं तुष्टिकरण की बात, यहाँ पर खलीलाबाद में जय चौबे जी हैं, ब्राह्मण वर्ग से हैं, और आपके पांडे जी हैं, जयराम पांडे मेहदावल से हैं, और आपके धनघटा से अलगू प्रसाद चौहान हैं। तीनों सीटों में कहीं न कोई यादव दिया गया है, न कोई मुसलमान दिया गया। तब फिर हम लोग तो सब समाज की बात करते हैं और आज सब समाज के लोग हमारे साथ खड़े भी हैं और उसी के बदौलत समाजवादी पार्टी अब की बात 2022 जीतने जा रही है।
आप खलीलाबाद का जिक्र कर रहे हैं, आपने जिन चौबे जी को टिकट दिया उन्हीं का विरोध यादव कर रहे हैं, नहीं कर रहे तो बताइए।
देखिए, राज, राजनीति में विरोध तो कुछ लोगों का अगर हो सकता है, उन्हें, उन्हें अपने, अपने हिसाब से उन्हें हक या उन्हें नहीं मिला तो विरोध तो करवे करेंगे, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं है। ये थोड़ा सा विरोध से समाजवादी पार्टी जो है उससे नहीं कोई उसका फर्क पड़ने वाला है। आम आवाम आपकी बारे चाह रहा है, जो बेरोजगार है, जो युवा है, जनता, जनता चाह रही है हमें किसी भी कीमत पे हम समाजवादी पार्टी की सरकार बनाएंगे। इस नाते आज MY फैक्टर यहाँ तो सब लोग चल रहे हैं, MY भी चलेगा, और चाहे सवर्ण समाज के लोग हों, चाहे बैकवर्ड समाज हो, चाहे दलित समाज के लोग हों, सब अब की बार समाजवादी पार्टी के पक्ष में जा रहे हैं।
MY फैक्टर चलेगा कि नहीं? आप, आप देखिए, आप केडी यादव जी कह रहे हैं MY फैक्टर चलेगा, तो फिर आप लोग भी तो धर्म और जाति की राजनीति कर रहे हैं मौलाना साहब, की नहीं कर रहे?
देखिए, हमने तो आपसे पहले कहा कि आज प्रदेश का मतदाता चाहे हिंदू हो या मुसलमान, सिख हो या ईसाई, धर्म जाति से ऊपर उठकर परिवर्तन लाना चाहता है। भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बेदखल करके समाजवादी के परचम को लहराना चाहता है। यह अब जाति के बंधन से, धर्म के बंधन से ऊपर उठकर सारा समाज, सारे धर्म के लोग अखिलेश यादव को मुख्यमंत्री बनाने का सपना सजोए हैं और ये सपना साकार करने में पूरी ताकत से जुटे हैं।
लेकिन ओवैसी कहते हैं मैं कौम की आवाज़ उठाता हूं, मायावती कह रही हैं कि मुसलमान मेरे साथ खड़े होते हैं, आप कह रहे हैं कि अखिलेश यादव जीतेंगे, क्यों? कुछ तो वजह होगी।
कौम ने अखिलेश यादव जी को अपना नेता स्वीकार किया है। कौम अब मायावती या ओवैसी जी के जो सपने उन्होंने सजोए हैं उनको चकनाचूर करके अखिलेश यादव के साथ खड़ी है।
अच्छा, गन्ना चलेगा या जिन्ना?
ना ही गन्ना चलेगा, ना ही जिन्ना चलेगा, सबसे पहले परिवर्तन चलेगा। परिवर्तन चलकर ही सारे मुद्दों का हल निकलेगा।
तो यानी आप ये कह रहे हैं कि अखिलेश पक्का जीतेंगे?
हम भरोसा करते हैं
कितनी सीटें?
बहुत आसानी से सत्ता पा जाएंगे।
नहीं, सत्ता तो पा जाएंगे, लेकिन उम्मीद तो होगी ना आपको। आप आकलन कर रहे हैं, मुसलमानों को इकट्ठा कर रहे हैं, तो कुछ तो आकलन किया होगा आपने।
हम समझते हैं कि अखिलेश यादव जी सत्ता के बहुत नज़दीक पांचवें चरण में पहुंच चुके हैं और सातवें चरण आते आते वो भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से बेदखल करके uttar pradesh की मुख्यमंत्री के पद पर आसीन होंगे।
तो आपने पूछा अखिलेश यादव जी के लिए, चलिए हम आपको सत्ता में लेकर आएंगे, मुसलमानों के लिए क्या करोगे?
हम जानते हैं कि वो धर्म और जाति की राजनीति से ऊपर समाजवादी पार्टी लोहिया जी की पार्टी है, समाजवादी पार्टी मुलायम सिंह यादव जी की पार्टी है और वही उनके सुपुत्र हैं। वो भी उसी राह पर चल रहे हैं जिस राह पर हमारे लोहिया जी चलते थे, जिस राह पर मुलायम सिंह यादव जी चलते हैं, उसी राह पर चलकर।
लेकिन उन्होंने आजम खान के लिए तो वैसा विरोध किया नहीं। आप कह रहे हैं मुसलमानों की आवाज़ उठाई है, आपने घर में ही विरोध नहीं किया उन्होंने तो।
देखिए, इस समय सबसे बड़ा मुद्दा परिवर्तन का है। समाजवादी पार्टी एक बहुत बड़ा परिवार है। माननीय मुलायम सिंह यादव, माननीय मुलायम सिंह यादव जी, हमारे समाजवादी पार्टी में समाज की सेवा करने वाला हर व्यक्ति हमारा नेता है।
क्यों आजम खान आपके नेता नहीं है? नहीं, आजम खान नेता है कि नहीं आप? नहीं, आजम खान नेता है कि नहीं?
आजम खान निसंदेह समाजवादी पार्टी के नेता हैं।
तो आजम खान की आवाज़ नहीं उठाई अखिलेश यादव ने।
कौन कहता है आजम खां की आवाज़ नहीं उठाई? आजम खां की आवाज़ उठाई, लेकिन उस आवाज़ को दबाने का प्रयास भारतीय जनता पार्टी ने किया। आजम खां ही नहीं, उन्होंने सर्वधर्म के लोगों की, जिनके ऊपर जुल्म और अत्याचार हुए हैं, उन सारे समाज के लोगों की, उन सारी जातियों के लोगों की आवाज़ को बुलंद करने का काम समाजवादी पार्टी और हमारे नेता आदरणीय श्री अखिलेश यादव जी ने किया है।
मैं आखिरी सवाल केडी यादव जी आपसे पूछ रहा हूँ, ये 80-20 की फेर में तो नहीं फंस रहे आप लोग? फिर ये वही वाली बात आ जाएगी कि 80 और 20।
देखिए, जनता 80 और 20 की फेर में नहीं है, जनता बदलाव चाहती है। जनता ये चाह रही है कि बेरोजगार किसी भी धर्म में, किसी भी जात में हो, वो बहुत बड़ी बीमारी है। उस बीमारी को समाजवादी पार्टी दूर करेगी। समाजवादी पार्टी ने, माननीय अखिलेश यादव ने कहा है कि जब हम 300 यूनिट बिजली फ्री देंगे तो, तो सबके लिए होगा, ना कि किसी 80 और 20 का होगा। उन्होंने ये भी कहा रोजगारों को अगर 10 लाख रोजगार मैं तत्काल देने जा रहा हूँ तो, तो हर समाज के लोग आएंगे। वहाँ ना कोई 80 है ना 20 है, बस केवल इस प्रदेश की जनता है और हर समाज बेरोजगार नौजवान युवा है। तो इस नाते हम लोग कोई भी जाति और धर्म और बंटवारे में बात नहीं करते, लेकिन uttar pradesh के हर समाज की बात समाजवादी पार्टी करती है।
तो ये थे हमारे साथ समाजवादी पार्टी से केडी यादव जी और साथ ही मौलाना बरेलवी हमारे साथ थे, पूर्व मंत्री हैं, और इनका कहना यह है कि इस बार मुसलमान जो हैं वो ओवैसी के झांसे में नहीं आएंगे और मुसलमानों ने तय कर लिया है कि अखिलेश यादव की साइकिल की रफ्तार को बढ़ाना है। तो हमने आपको एम और वाई फैक्टर को साथ में बिठाकर जो समीकरण का जिक्र हम कर रहे थे, उस समीकरण के आधार पर दावा यह किया जा रहा है कि आज एक बार फिर से यादव और मुसलमान दोनों एक साथ एक मंच पर हैं और एम वाई फैक्टर के सहारे अखिलेश यादव की साइकिल की रफ्तार बढ़ रही है। खैर, ये तो जनता को तय करना है कि आखिरकार वोट किसको देना है, लेकिन इतना जरूर है कि जातीय समीकरणों में उलझी कहानी इस बार संकेत और संदेश क्या दे रही है कि आखिरकार कौन आ रहा है। फिलहाल इंतजार करिए 10 मार्च तक का। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।